ye rishtakyakehlatahain से हुई रूही और अरमान की छुट्टी, सेट पर बदतमीजी और नखरे करने का आरोप। टीवी सीरियल ye rishtakyakehlata hai का नया सीजन शुरुआत में कुछ खास कमाल नहीं कर पाया था। दर्शकों को ना तो ये किरदार और न ही नई कहानी बांधने में कामयाब रही, लिहाजा टीआरपी बुरी तरह गिरी। लेकिन फिर धीरे धीरे नए किरदारों से दर्शकों को जुड़ाव ऐसा बना कि यह शो वापस टॉप पाँच में आ गया। अब इस सीरियल को लेकर एक ऐसी खबर आई है जिसे सुनकर दर्शकों को शौक लग सकता है। सीरियल के लीड एक्टर शहजादा धामी और प्रतीक्षा होनमुखे को हटाया जा रहा है। राजन शाही के शो की शूटिंग के दौरान अनप्रोफेशनल बिहेवियर दिखाए जाने के चलते मेकर्स ने सीरियल की लीड स्टार कास्ट को ही हटाने का फैसला कर लिया है। घर घर में अरमान पोद्दार के नाम से मशहूर हो चुके शहजादा धामी को यूं अचानक हटाया जाना उनके फैंस के लिए काफ़ी शॉकिंग है। बता दें कि शहजादा धामी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि जाहिर तौर पर उन्हें लेकर बातें कही जाएंगी, लेकिन वो शो में अपना सौ प्रतिशत देने की कोशिश कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक शहजादा धामी सेट पर नियमों को फॉलो करने से इनकार करते रहे हैं और लगातार नखरे दिखाते रहे हैं। बताया जा रहा है कि वो क्रू के साथ बदसलूकी करते थे और इस बारे में वार्न किए जाने के बावजूद उनका यही रवैया चलता रहा। जहां तक रूही का किरदार निभाने वाली प्रतीक्षा होनमुखे को हटाए जाने की बात है तो बताया जा रहा है कि वो किरदार के हिसाब से सूटेबल नहीं बैठ रही हैं, इसलिए मेकर्स उन्हें भी सीरियल से हटाए जाने का फैसला लेने को मजबूर हैं। राजन शाही हमेशा डीकेपी में यह नियम फॉलो करते रहे हैं कि शो से बढ़कर कुछ नहीं होता है, लेकिन जाहिर तौर पर अगर मेकर्स लीड कास्ट को हटाते हैं तो इसका असर टीआरपी पर जरूर पड़ेगा। बता दें कि हाल ही में रूही और अभिरा को सीरियल में आमने सामने लाने का प्लॉट शुरू किया गया था। अभिरा ये समझ चुकी है कि रूही उसके पति अरमान को उससे छीनना चाहती है। इसके बाद अब दर्शक मानकर चल रहे थे कि अब दोनों बहनें आपस में एक दूसरे की दुश्मन बन जाएंगी। इसी बीच ये शॉकिंग न्यूज सामने आ चुकी है जिस पर मेकर्स के ओपिनियन का सभी को इंतजार है। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।